दोस्तों IPL 2023 सीजन के लिए चेन नई सुपर किंग्स ने एक मजबूर्ट स्कौड बना चुकी है चेन नई सुपर किंग्स सीजन का अपना पहला मैच गुजरा टाइटन्स के खिलाफ के लेगी चेन नई सुपर किंग्स ने इस ओक्षन में काफी समझदारी दिखाते हुए साथ खिलाडियों को अपनी टीम में शामिल किया है इस दोरान उन्होंने इंग्लैंड के कप्तान बेन स्टोक्स को अपनी टीम में शामिल किया बेन स्टोक्स के टीम में आ जाने से इमस धोनी को एक ऐसी त्रिमूर्टी मिल गई है जिसे देखकर सभी टीमों में दर का महौल रहने वाला है महेंद सिंग धोनी की कपतानी वाली चेननाई सुपर किंग्स टीम की ये त्रिमूर्ती बेन स्टोक्स, रवींदर जडेजा और मोहिन अली हैं वर्ल्ड क्रिकेट के ये टीम बैस्ट और राउंडर आईपियल 2023 में फैंस को एक साथ खेलते दिखाई देने वाले हैं बेन स्टोक्स के CSK में आने के बाद अब इस टीम का स्कौड सबसे मजबूत दिखाई दे रहा है जो काफी टीमों के लिए खत्रे की घंटी बजा सकता है आईपियल के नियम के मताबित एक टीम प्लेइंग 11 में चार विदेशी खिलारी शामिल कर सकती है ऐसे में बेन स्टोक्स और मुईन अली कप्तान दोनी की पहली पसंद रहने वाले हैं और रवींद्र जदेजा तो टीम के सबसे एहम खिलारियों में से एक हैं इसका मतलब ये है कि फैंसेस बार इन तीन मैच विन खिलारी को एक साथ लेइंग 11 में खेलते देख सकते हैं जो काफी रोमांचक रहने वाला है ये तीनों ही खिलारी गेंद और बल्ले दोनों से कहर बरपाने के लिए जाने जाते हैं दोस्तों अगर आप भी क्रिकेट दिखना पसंद करते हैं तो हमारे इस चैनल अपना कप को आप जरूर सब्सक्राइब करेगा धन्यवाद